अधश्च ऊर्ध्वं प्रसृतास्तस्य शाखा गुण प्रवृद्धा विषय प्रवालाः अधश्च मूलानि अनुसंततानि कर्मानुबंधीनि मनुष्यलोके। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के पंद्रहवें अध्याय का दूसरा श्लोक है, जिसे हम आज अच्छे से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, अधश्च ऊर्ध्वं प्रसृतास तस्य शाखा, अर्थात नीचे और ऊपर निकलती हैं उसकी शाखा। गुण प्रवृद्धा विषय प्रवालाह, अर्थात गुणों की वृद्धि विषयों के अंकुरण होने द्वारा। अधश्च मूलानि अनुसंततानि, अर्थात और नीचे जड़ों में निरंतर रहता है। कर्म अनुबंधीनी मनुष्य लोके, अर्थात कर्मों से बंधा हुआ मनुष्य लोक में। तो श्री कृष्ण पीपल के वृक्ष के विषय में आगे बताते हैं कि इसकी शाखाएं गुणों की वृद्धि और इंद्रिय विषयों के अंकुरण से सभी दिशाओं में निकलती है और मनुष्य लोक में यह सदा जड़ों में कर्म के द्वारा बंधा रहता है। तो यहाँ पर श्री कृष्ण बहुत ही आलंकारिक भाषा का उपयोग कर रहे हैं और यदि आप ठीक प्रकार से इस पर ध्यान न दें तो आप बहुत ही भ्रमित हो जाएंगे कि यहाँ श्री कृष्ण क्या कह रहे हैं, ऊपर नीचे शाखाएं, नीचे जड़ जहाँ पे बंधा हुआ है, तो ये सब क्या चल रहा है। तो हमने पिछले श्लोक में ये तो समझा ही था कि ये जो पीपल का वृक्ष है ये वास्तव में संसार को दर्शाता है और मूल रूप से हम क्या सोचते हैं कि संसार जो है वो हमसे बाहर स्थित है और ये संसार जो है ये स्वयं में अपने आप स्वतंत्र है और इस संसार में चेतना का उदय होता है, हमारे मस्तिष्क में उदय होता है। वास्तव में इस प्रकार से सोचा जाता है कि हमारे मस्तिष्क में ये हमारा ब्रेन जो है इसमें चेतना का उदय होता है और इसमें जो सर्किट हैं वो बनते हैं, बिगड़ते रहते हैं और इनके भीतर जो है सारी प्रक्रिया चलती रहती है और ऐसे ही चेतना उत्पन्न हो जाती है। तो यदि आप इस प्रकार से सोचते हैं तो तब आप ये जो यहाँ पे श्री कृष्ण कह रहे हैं इसको ठीक प्रकार से समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर श्री कृष्ण का जो मूल विचार है वह ही इसके विपरीत है। तो जो भारतीय परंपरा है उसमें इस प्रकार से नहीं सोचा जाता है कि संसार स्वयं में अपने आप स्वतंत्र स्थित है। भारतीय परंपरा में सोचा जाता है कि ये जो संसार है यह वास्तव में चेतना में स्थित है और चेतना ही हम हैं, हमारा जो मूल स्वरूप है वह चेतना है। और हमारे यहाँ ये माना जाता है कि चेतना जो है वह संसार में उत्पन्न नहीं होती, अपितु जो संसार है वह चेतना में उत्पन्न होता है। तो यदि आप इस प्रकार से अपने मनोभाव को रखें और तब यहाँ पे श्री कृष्ण जो कह रहे हैं उसको समझने का प्रयास करें, तब आप वास्तव में समझ पाएंगे कि श्री कृष्ण यहाँ पर क्या कह रहे हैं। तो देखिए, चेतना जो है उसमें संसार है, इस प्रकार से माना जाता है। और चेतना जो है उसकी तीन शक्तियाँ होती हैं, जो कि है इच्छा शक्ति, ज्ञान शक्ति और क्रिया शक्ति। तो ये जो तीन चेतना की अंतर्निहित शक्तियां हैं, इसके द्वारा ही वास्तव में ये जो संपूर्ण संसार है यह प्रकट हो रहा है। तो चेतना जो है वह अपनी इच्छा शक्ति द्वारा इस संसार में गुणों की वृद्धि करती है और इसके संसार में जो है इसके जो विषय होते हैं उनका अंकुरण इसी प्रकार से होता है। तो ये चेतना की इच्छा शक्ति से उत्पन्न होता है। अब ये जो संसार है इस पर फिर चेतना जो है इसका अवलोकन भी करती है, तो वो अवलोकन जो है वह चेतना की जो ज्ञान शक्ति है उसके द्वारा होता है। और फिर इसका ज्ञान प्राप्त करके चेतना जो है वह इस ब्रह्मांड पर क्रिया भी करती है। तो वो जो क्रिया है वह ही चेतना की क्रिया शक्ति है। तो जब ये जो क्रिया है और ये जो अवलोकन है ये अनुचित ज्ञान द्वारा किया जाता है, जब आसक्ति में रह करके इस पर क्रिया की जाती है, जब आसक्ति में रह करके इसका अवलोकन किया जाता है, तो वो जो क्रिया है वह अनुचित क्रिया हो जाती है। और यह ही क्रिया होती है जो कि वास्तव में चेतना को इस संसार में बांध देती है। वास्तव में चेतना जो है वह स्वतंत्र है, उसी ने इस संसार का निर्माण किया है, किंतु अज्ञान में जब आसक्ति के द्वारा चेतना जो है इस पर क्रिया करती है तो वह इससे बंध जाती है। तो ये जो विचार है इसी को मकड़ी के जाले के द्वारा भी बताया गया है कि किस प्रकार से मकड़ी जो होती है वह स्वयं अपने जाले का निर्माण करती है और फिर उसी से बंधी रहती है, उसी में रहती है वो। तो स्वयं ही चेतना जो है वह निर्माण करती है और फिर आसक्त होकर के उसी से बंध जाती है। तो जैसे वही बताया गया ना कि ब्रह्मा जो होते हैं वह शतरूपा की ओर आकर्षित हो जाते हैं, तो वही वाला विचार है कि चेतना जो है वह अज्ञान में जब क्रिया करती है तो आसक्त हो जाती है और बंध जाती है। तो इस पूरे विचार को ही यहाँ पर श्री कृष्ण ने पीपल के वृक्ष के प्रतीक के माध्यम से समझाया है। तो यदि आप पीपल के वृक्ष को देखें तो आप पाएंगे कि इसकी जो शाखाएं होती हैं वह बिल्कुल इसकी जो जड़ है उसकी जैसी ही दिखती हैं। और हम ये भी देखते हैं कि इसकी शाखाओं से इसकी जड़ें जो हैं वो बाहर निकलती हैं और फिर भूमि में समाती हैं। तो यदि आप इस प्रकार से देखें तो ये जो पीपल का वृक्ष है ये वास्तव में आपको जैसा ऊपर है वैसा ही नीचे भी प्रतीत होता है। यदि आप इसकी कल्पना करें, आप इसको भूमि के नीचे और भूमि के ऊपर वाले भाग में देखें तो आपको ऐसा लगेगा कि अच्छा इसकी जो जड़ें जो हैं ऊपर से भी आ रही हैं नीचे, तो इसकी जो शाखाएं हैं वो नीचे से ऊपर भी आ रही हैं। तो इस प्रकार से आप यदि देखें तो ये जो वृक्ष है इसकी आप कल्पना ऐसे ही कर सकते हैं कि ये ऊपर भी समान है और नीचे भी समान है, भूमि के ऊपर भी वैसा ही होगा और भूमि के नीचे भी वैसा ही होगा।
अब ये विचार यदि आप समझ लें और आप ये भी समझ लें कि ये जो वृक्ष है ये संसार को दर्शाता है, तो अब आप ये देखिए कि जब हम अपने जीवन में इस संसार को अनुभव करते हैं तो अपने जीवन में हमारा अनुभव दो भागों में विभाजित होता है। एक तो होता है बाहरी संसार और एक होता है आंतरिक संसार। तो ये जो वृक्ष है इसका जो भूमि के ऊपर वाला भाग है वह बाहरी संसार को दर्शाता है, जो कि व्यक्त हो चुका है, जो कि प्रकट है, प्रत्यक्ष दिखता है। किंतु इसका भूमि के नीचे वाला भाग भी है, और ये जो नीचे वाला भाग है यह ही आंतरिक संसार को दर्शाता है, चेतना का आंतरिक संसार, जिसको कि हम भी अपने भीतर अनुभव करते हैं। सभी जीव जो है वो अपने भीतर इसको अनुभव करते हैं। तो ऊपर वाला भाग है जो कि व्यक्त संसार है और नीचे वाला भाग है जो कि अव्यक्त संसार है, चेतना में जो अव्यक्त है वो, जो कि हमारी भावना हम अपने भीतर जिसको अनुभव कर रहे होते हैं, आप इस प्रकार से समझ लीजिए इसको। तो अब आप ये देखिए कि लोग जो हैं वो तो यही मानते हैं कि यदि हम कुछ कर्म करते हैं तो वो केवल वो वाला कर्म है जो कि हम बाहर करते हैं, जो कि लोग देखते हैं। अर्थात मान लीजिए कि आपने चोरी की और किसी ने आपको नहीं देखा, तो लोग यही सोचते हैं कि अच्छा मैंने चोरी की, किसी ने नहीं देखा तो सब ठीक है, कोई समस्या ही नहीं है, कुछ भी नहीं होगा। किंतु ऐसा वास्तव में होता नहीं है। चोरी यदि आपने की तो चेतना जो है आपके भीतर, जो आपके भीतर ईश्वर है, उसने तो देखा कि आपने चोरी की। तो इसी विचार को यहाँ पे यहाँ पे समझा रहे हैं श्री कृष्ण कि देखिए वास्तव में जो बाहरी संसार है और जो आंतरिक संसार है उसमें कोई अंतर नहीं है। ये केवल हमें लगता ऐसा है कि बाहरी संसार पृथक है, भीतरी संसार जो है वह पृथक है, किंतु वास्तव में ऐसा है नहीं। हम सब वास्तव में चैतन्य है और ये सारा संसार जो है ये हमारे भीतर ही है। तो बाहर जो प्रतीत होता है और जो हमारे भीतर है उसमें कोई अंतर नहीं है, वो एक ही है, वह एक ही वृक्ष है, जो कि यहाँ पे हमने पीपल के वृक्ष को देखा जिसके द्वारा श्री कृष्ण यहाँ समझा रहे हैं। तो हम अपने भीतर जो भी विचार करते हैं, कर्म वास्तव में वह ही है। जो कर्म हम शारीरिक रूप से बाहर करते हैं वह केवल वह कर्म नहीं है। कर्म वास्तव में अपने भीतर की भावना भी है जिससे प्रेरित होकर हम हम बाहर क्रिया करते हैं। तो यदि आपको यहाँ आपको बहुत स्पष्ट रूप से ये समझना होगा कि कर्म तब नहीं होता जब आप बाहर कुछ क्रिया करते हैं। यदि आप बिना भावना के बाहर कुछ भी कार्य करें तो वह कर्म नहीं है। वास्तव में कर्म तब होता है जब आप किसी भावना के साथ में जुड़ जाते हैं और स्वयं को वह भावना मान लेते हैं। अब उस भावना से जुड़ करके आप यदि कर्म करेंगे तो वह कर्म बांधेगा, किंतु यदि आप बाहर उस कर्म को नहीं करते, अपने भीतर भी उस भावना को संजो के रखते हैं, तब भी वास्तव में आप कर्म ही कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उसके द्वारा आपके भीतर एक छाप जमती जा रही है जिसके द्वारा आपका व्यक्तित्व बन रहा है और अंत में उसी के द्वारा आपकी गति होगी। तो इसलिए श्री कृष्ण ने कहा कि उसकी शाखाएं जो होती हैं वो गुणों की वृद्धि और विषयों के अंकुरण से निकलती हैं। कि जब आप भावनाओं से आसक्ति रखते हैं, जब आप गुणों से आसक्ति रखते हैं और विषयों से आसक्ति रखते हैं, तब वह जो आसक्ति है वह प्रकट होती है सामने। तो जो भी भावना आप अपने भीतर रखेंगे वह ही वास्तव में संसार में प्रकट होने लगेगी और आपका संसार जो है उसी प्रकार से बनता जाएगा। यदि आप अपने भीतर अच्छी भावनाएं रखते हैं तो आपका संसार जो है वह भी अच्छा कल्याणकारी होता जाएगा। यदि आप अपने भीतर बुरी भावनाएं रखते हैं तो आपका संसार भी वैसा ही होता चला जाएगा। भले ही आप कुछ करें ना, भले ही आप कुछ करें ना। तो जैसे हमने समझा था कि यदि आपका मित्र जो है वो रोगी हो जाता है और आप उसके ठीक हो जाने की कामना करते हैं, तो वो जो कामना आप कर रहे हैं उसी के द्वारा वास्तव में आप श्रेष्ठ कार्य कर रहे हैं। आपने बाहर कुछ नहीं किया किंतु तब भी आप श्रेष्ठ कार्य कर रहे हैं। वहीं पर यदि आप कुछ दुर्भावना के साथ में सोचते हैं कि अरे इसका ऐसा हो जाए, अरे इसका ऐसा हो जाए, तो आप देखेंगे कि वो जो भावना है वह भी प्रकट होने लगेगी और आपका जो जो जीवन है वह कलह क्लेशों से भरता चला जाएगा। भले ही आप वैसे कुछ ना करें किंतु आप भावना भी रखेंगे तो उससे भी प्रभाव पड़ने लगेगा। तो इसीलिए ऐसी जो भावना जो कि आंतरिक है हमारे, वह भी वास्तव में कर्म है, वह भी सामने प्रकट होता है। उसी से जो है अंकुरण होकर के जो प्रकट होने वाला वृक्ष है वो दिखता है हमें। तो भूमि के नीचे वाला जो भाग है वह भी महत्वपूर्ण है, वास्तव में वह अधिक महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि वहां से ही तो अंकुरण हो रहा है, वहीं से जो है आगे का जो प्रकटीकरण है इस संसार का आपका, वह होता है। तो इसीलिए पिछले श्लोक में श्री कृष्ण ने कहा कि ये जड़ें ऊपर की ओर हैं। क्यों? क्योंकि वह अधिक महत्वपूर्ण है। तो हमें यहाँ पे जो समझना है, बहुत अच्छे से जो समझना है वो यही है कि भूमि के ऊपर जो हो रहा है वह इतना महत्वपूर्ण नहीं है, अपितु हमारे भीतर अर्थात भूमि के नीचे जो हो रहा है वह वास्तव में अधिक महत्वपूर्ण है। तो इसीलिए श्री कृष्ण ने कहा कि वह नीचे जड़ों में निरंतर कर्मों से बंधा हुआ रहता है मनुष्य लोक में। तो हम भी वास्तव में इस सृष्टि में बंधते कैसे हैं? हम इस सृष्टि में बंधते ऐसे ही हैं कि जब हम एक भावना से जुड़ जाते हैं और उसी के द्वारा अपने कर्म को करते हैं तो वह ही भावना हमारे लिए लौट करके आती है। जब हम लौट के आने वाली उस भावना के प्रति उसी रूप से प्रतिक्रिया करते हैं तो बस वो चक्र में हम फंस जाते हैं और ये चक्र जो है हमें फंसाए रखता है, हम चलते जाते हैं, चलते जाते हैं, चलते जाते हैं। तो इससे निकलने का क्या उपाय है उसके विषय में श्री कृष्ण आगे अब बताएंगे, उसको हम अगले श्लोकों में समझेंगे। यहाँ पे श्री कृष्ण का यही विचार था। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।